हेलो मैं डॉक्टर अपूर्वी शर्मा कंसल्टेंट नियोडोजी मानिपाल ऑस्पिटल पालम्यार गुरगाओं से बोल रहा हूं आज हम बात करेंगे स्ट्रोक के बारे में स्ट्रोक पाक्षा का अतलग हुआ हम जो भी आम भाशा में से समझे यह भारत में लगबग हर एक लाग में से 150 यानि डेर्व सो लोगों में से स्ट्रोक का इंसिडेंस पाया जाता है हर साल यह अभी भारत में चौथा सबसे बड़ा कारण हैं रित्यों का और पांच बार सबसे बड़ा कारण है डिसेप्लीटी का स्ट्रोक दो प्रकार के होते हैं पहला होता है इसकेमिक स कङते हैं ब्लडवेसल में खलोट यह थाममर्श जमा होने से आगे का ब्लडव रूज जाता है दूसरा होता है है रिट के ब्लीडिंग बाला जिसे में से कोई ब्लडवेसल रच वुन का बलीक ब्रेंपर रंग काौ आमे में होने कारण इसे мощ स्ट्रेशर बढ़ जाता है स्ट्रोक्स इश्केमे की अनस सूखने वाले क्लॉट वाले होते हैं 15% स्ट्रोक होता है ब्लीडिंग ये हम्रेजिक स्ट्रोक अच्छा दो रुका इलाज बिल्कुल अलग है आई डेली जल से जल अपने नस्दी की इमर्जनसी सेंटर जहां पे स्ट्रोक पूरा केर संभव है प्रेफरेबली नियुरोलोजिस्ट या एक लिस्ट फिजिशन वहां हो सारे चार घंटे में स्ट्रोक इश्केमिक स्ट्रोक की ट्रीटमेंट में नस खूलने की दवा जिसे हम थ्रॉम्बोलाइसिस भी कहते हैं ये दी जा सकते हैं जिससे कि ये मिराकुलस एकदम चमतकारी की रूप से रिकवरी हो जाती है अगर हमने इनिशल फोर और हाफ आस का विंडो मिस्ट भी कर लिया हो तभी अब अगले 24 घंटे में हम तार यानि थ्रॉम्बेक्टोमी जानगों के हिसाब से तार डालके उसे अब क्लोड को रिट्रीव कर सकते हैं ये कुछी सेंटर में हो होस्पिटल नियूरोलोजिस से मिल सकते हैं नमस्कार